Welcome to Smart Market Tips. Friends, in this video we'll come to know, we'll learn कि आप कब एक stock को सही टाइम में बाई कर सकते हो। मतलब सही time in the sense right time में अगर आप एंट्री करोगे तो आपको अच्छा खासा Profit हो जाता है और आपको सही टाइम में निकलना भी पड़ता है, एग्जिट। और यही जो प्रोसेस है राइट टाइम में एंट्री करना और राइट टाइम में एग्जिट करना, ये जो अगर आप सीख जाओगे तो आपको Profit हमेशा stock market से आपको मिलेगा। क्योंकि मोस्ट ऑफ द केसेस 90% लोगों का stock market में लॉस होता है, क्योंकि जो मैक्सिमम जो नया Beginners है उसको नहीं पता है stock market में कौन सा stock राइट टाइम में लिया जाता है, कौन, कौन सा कब उसको सही टाइम में एग्जिट सेल करके निकाल देना चाहिए। तो फॉर एग्जांपल मैंने एक stock यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे अभी आपकी स्क्रीन में दिखा रहा हूँ, एक क्लाइंट का कॉल ये स्क्रीन है, उनने आई आर टी ए देखिए यहाँ पे ख़रीदा है, कितना प्राइस में ख़रीदा है वो देख लीजिए। इसका एवरेज कॉस्ट प्राइस one sixty two rupees forty four, यानी जो आज का प्राइस है, यस्टरडे का प्राइस और डे बिफोर यस्टरडे का जो प्राइस था लोअर सर्किट वाला, उसी प्राइस में ये ख़रीदा हुआ है one sixty two four point forty four. और ये हमारा रिकमेंडेशन था, हमारा जो प्रीमियम चैनल है, जो टेलीग्राम चैनल में मैंने इसको बताया था कि इस लेवल में ख़रीदो। लगातार लोअर सर्किट पाँच दिन से चल रहा था, मुझे पता था कि ये अभी यहाँ से ब्रेकआउट करेगा, फिर से ये अपर सर्किट में चलेगा। तो उन्होंने one sixty two rupees forty four पैसे में ख़रीदा और नेक्स्ट डे में वही stock फिर भागने लगा, वन सिक्सटी टू से वो चढ़ के हो गया अराउंड वन सिक्सटी एट बंद हुआ। फिर आज देखिए कितना वन सेवेंटी सेवन हो गया। तो इसी को बोलते हैं सही टाइम में stock में एंट्री करना। अभी मैंने ये प्रोसेस कैसे इसको फॉलो किया, कैसे मैंने जाना कि ये stock का प्राइस होगा और यहाँ से ये ब्रेकआउट करेगा, यहाँ से ये ऊपर जाएगा, मैंने कैसे पता चला। तो यहाँ पे देखिए, उसके पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको शायद बिलीव नहीं होगा, ट्रांजैक्शन पर दिखा देता हूँ कि देखिए ट्रांजैक्शन कितना में मैंने परचेस किया था। यहाँ पे देखिए बाइंग प्राइस आप यहाँ पे देख सकते हो थर्टीन फरवरी का है, कौन सा डेट को, थर्टीन फरवरी को, क्वांटिटी फाइव हंड्रेड और प्राइस है one hundred sixty two. Total value भी देख सकते हो एट्टी वन थाउजेंड प्लस। तो वन सिक्सटी टू रुपीज़ में ख़रीदा हुआ stocks नेक्स्ट डे में वही stock भाग के हो गया वन सिक्सटी एट, उसके बाद आज देखिए वन सेवेंटी सेवन। मतलब आप यहाँ पे अभी अंदाज़ा लगा सकते हो कि इसको कितना, कितना परसेंट का अभी चल रहा है रिटर्न। यहाँ पे देखिए उसको अभी रिटर्न मिल रहा है सेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड प्लस उसको Profit हो रहा है, वो भी कितना दिनों में, सिर्फ दो दिनों में, टू डेज़। तो मैंने ये कैसे किया, मतलब कैसे मैंने उसको समझाया कि ये प्राइस में एंट्री करो और कौन सा प्राइस में एग्जिट करो। तो मैंने एक्चुअली ये ट्वेंटी इयर्स का एक्सपीरियंस है दोस्तों, मैंने stock market में ट्वेंटी साल से काम कर रहा हूँ and I am also certified stock analyst. तो मुझे पाँच दिन से मैं इस stock को फॉलो कर रहा था और देख रहा था कि लोअर सर्किट है और इसका मैंने मैंने रेजिस्टेंस और सपोर्ट जो चार्ट होता है हिस्ट्रिकल चार्ट वहाँ से निकाला। आप भी अगर सीखोगे हिस्ट्रिकल चार्ट तो आपको काफ़ी सारा ऑनलाइन में ट्यूटोरियल मिल जाता है, बट आम जो मतलब जो नया Beginners है उसको इतना भी टेक्निकल नहीं पता है, तो वो फॉलो किया मैंने, ठीक है, रेजिस्टेंस सपोर्ट फॉलो किया, मेरा खुद का एक्सपीरियंस मैंने उसको थोड़ा यूटिलाइज़ किया। और आईआरडीए में एक ऐसा stock है जहाँ पे हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है मिस्टर मोदी, उन्होंने actually renewal sector solar energy पर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया, सोलर एनर्जी पर। और सोलर एनर्जी में दोस्तों दो ही stock आता है, एक तो है आर ई सी और एक है I R E D A. तो मुझे पत, पता था, भरोसा था I R E D में लगातार पाँच दिन लोअर सर्किट के बाद ये stock आज या फिर कल दो दिन के अंदर अंदर ऊपर जाने वाला है, क्योंकि रेजिस्टेंस और सपोर्ट ये दोनों सजेस्ट कर रहा था कि यहाँ से ये फिर से ऊपर भागेगा। और ये जो stock है दोस्तों, यहाँ पे कुछ भी ख़राब नेगेटिव कंपनी में नहीं है। इसका जो Profit है वो काफ़ी बढ़िया है, बढ़िया Profit है कंपनी का, कंपनी का रेवेन्यू काफ़ी अच्छा है, कंपनी का मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है, कंपनी का सेल्स भी काफ़ी अच्छा है। तो नीचे जाने का कोई बात ही नहीं है, ठीक है। ऊपर जाना था, ब्रेकआउट किया तो ऊपर ही जाना चाहिए था, पर लगातार फाइव सेशन में ये नीचे आ रहा था लोअर सर्किट में, तो उसको अपॉर्चुनिटी मान के आपको ख़रीदना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप पेटीएम जैसे सोचो, पेटीएम में तो आरबीआई ने उसको मना कर दिया, आरबीआई ने पेटीएम बैंक पर पाबंदी लगा दिया, बैन कर दिया, बोला कि ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी तक यहाँ पे पेटीएम बैंक में पैसा जमा कर सकते, उसके बाद नहीं। तो आपको समझना पड़ेगा, न्यूज़ को देखना पड़ेगा। आईआरडी में ऐसा कुछ भी, ऐसा कुछ न्यूज़ नहीं है, सारे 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 के सारे पॉजिटिव है। तो आपका एक्सपीरियंस, आपका रेजिस्टेंस सपोर्ट, आपका थोड़ा ग्राफिकल चार्ट देखो कि एक पिछले एक साल का कि कैसे ये जंप किया है। अगर पिछले एक साल में इतना ज़्यादा प्राइस नहीं रहा stock का, फिर उसका ढूंढो कि उसका अभी म्यूचुअल फंड का होल्डिंग कैसा है, ये stock कौन सा कौन सा म्यूचुअल फंड होल्डिंग यहाँ पे क्या इंक्रीज़ किया है कि बढ़ा है, बढ़ाया है। चलिए तो आपको दिखाता हूँ। अगर मैं आपको आईआरडी में लेके चलता हूँ, यहाँ पे देखिए, अगर इसका अगर म्यूचुअल फंड होल्डिंग यहाँ पे देखिए कितना बड़ा म्यूचुअल फंड होल्डिंग्स है, यहाँ पे देखिए सेवेंटी फाइव परसेंट है प्रोमोटर के पास, ठीक है। एफ I I के पास देखिए 12.5% से भी ज़्यादा स्टेक है, मतलब अच्छा खासा एफ I I D I के पास भी ये स्टेक है। तो मुझे ये काफ़ी प्रॉमिसिंग लगा फॉर फ्यूचर के लिए भी, इसलिए मैंने इसको सजेस्ट किया। तो देखो आप अगर आप स्टॉक थोड़ा सा नीचे भी आता है ना यहाँ से, तो थोड़ा उसको पेशेंसली वेट करना है और वेट करने के बाद ये स्टॉक फिर से भागेगा, क्योंकि स्टॉक में काफ़ी सारा और भी हैपनिंग अभी बचा है। तो स्टॉक सिलेक्शन राइट टाइम में एंट्री और राइट टाइम में एग्जिट। अभी एग्जिट कैसे करना है दोस्तों, अभी देखिए एग्जिट अभी 177 इसका प्राइस है, राइट, अभी 177 इसका प्राइस चल रहा है। तो मेरा जो टारगेट रहेगा दोस्तों, अगर आपको 15% भी Profit मिल रहा है, 15 टू 20%, तो वहाँ से मैं हमेशा बोलता हूँ थोड़ा पैसा वसूल कर ले, Profit बुकिंग कर ले। तो यहाँ पे देखिए ऑलरेडी इसको 7000 प्लस Profit हो रहा है, तो और एक थोड़ा सा Profit इसको हो जाए, 10,000 प्लस हो जाए, 10,000 के प्लस उसको Profit हो जाए, तो I will suggest कि उसको मैं बेचने के लिए बोल दूंगा Profit बुकिंग। फिर से री एंट्री करेगा दूसरा स्टॉक में। I have thousand stocks, I have thousand penny stocks, तो मैं इसको मेरे टेलीग्राम चैनल का जो प्रीमियम मेंबरशिप है उसके लिए मैं देता हूँ हर रोज़ delivery delivery stocks, option trading मैं बताता हूँ with stop loss, target price. तो उसी हिसाब से वो बंदा चला है और इसको इतना Profit मिलता है, हमेशा मिलेगा। तो सही टाइम में एंट्री, सही टाइम में राइट उससे स्टॉक से निकल जाना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर देखो कोई स्टॉक का भरोसा तो है नहीं, क्योंकि फॉर एग्जांपल पेटीएम 800 तक चला गया था, जिस जिन्होंने 400 पे निवेश किया था उन्होंने सोचा कि 800 तो मुझे डबल पैसा मिल रहा है, और भी वेट करो और भी वेट करो, धड़ाक फिर से 400 में आ गया, 400 से नीचे आ गया, उसका पैसा जितना भी Profit हो रहा था वो तो गया, अभी लॉस में है। तो देखो जितना भी दिक्कत है ऐसे कोई भरोसा है नहीं मार्केट में कब किसके साथ क्या हो जाए, है ना। तो Profit अगर डिसेंट मिल जाता है 15% टू 20% पकड़ के चलिए, तो वहाँ से निकल लेना है, थोड़ा सा पार्शियल बुकिंग कर सकते हो आप, और अच्छा स्टॉक में घुस के सही टाइम में एंट्री करके सही टाइम में एक Profit निकल के एग्जिट करना ही सबसे ज़्यादा वाइस होता है। मैं तो यही करता हूँ और मेरा जितना भी क्लाइंट है मैं उसके साथ भी यही करने के लिए बोलता हूँ, यही सलाह देता हूँ, यही सजेशन करता हूँ। बट फिर भी ये कोई स्टॉक रिकमेंडेशन नहीं है वीडियो में, मैं जस्ट फॉर एजुकेशन पर्पस में आपको ये सलाह दे रहा हूँ कि आपको सही टाइम में स्टॉक में मतलब एंट्री करना सीखे, सही टाइम में आपको एग्जिट करना सीखे। अगर आपको नहीं पता है तो you can always welcome in my channel, Telegram channel, जहाँ पे प्रीमियम मेंबरशिप अगर लोगे वेरी नॉमिनल कॉस्ट, एक ही बार देना है आपको, ज़िंदगी भर एंजॉय कर एंजॉय कर सकते हो आप। वहाँ पे मैं स्टॉक रिकमेंडेशन देता हूँ डेली बेसिस पर, वहाँ से भी आप पिकअप कर सकते हो। अगर फिर भी आपके मन में कोई क्वेश्चंस है, आप सीखना चाहते हो, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और चैनल को सपोर्ट कीजिए। Thanks for watching.